व्यतिकरण और विवर्तन की घटना प्रकाश के तरंग प्रकृति की पुष्टि करते हैं, पर प्रकाश अनुदैर्ध्य तरंग है या अनुप्रस्थ तरंग, इस बात को बताने में असमर्थ हैं। वैसे तो हाइगन ने प्रकाश को अनुदैर्ध्य तरंग ही माना था, पर जब मैक्सवेल्स के द्वारा प्रकाश के विद्युत चुंबकीय तरंग का सिद्धांत सामने आया, उसके आधार पर प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग माना गया, एक ऐसा तरंग जो निर्वात में परिवर्ती विद्युत क्षेत्र और परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र के रूप में आगे गमन करता है। मैक्सवेल्स के अनुसार ये परिवर्ती विद्युत क्षेत्र और परिवर्ती चुंबकीय क्षेत्र न ही केवल तरंग संचरण की दिशा के लंबवत होते हैं, बल्कि ये एक दूसरे की दिशा के भी लंबवत होते हैं। यानी कि विद्युत क्षेत्र का तल और चुंबकीय क्षेत्र का तल ये एक दूसरे के लंबवत होता है। और जो विजुअल सेंसेशन है, ये जो विजन है, देखने का प्रभाव, वो केवल विद्युत क्षेत्र सदिश के कारण ही उत्पन्न होता है। और यदि हम चुंबकीय क्षेत्र सदिश को नेग्लेक्ट कर दें, हटा दें, सिर्फ देखने के प्रभाव के कारण, तो ये विद्युत क्षेत्र सदिश इस प्रकार प्योर ट्रांसवर्स वेव यानी कि एक अनुप्रस्थ तरंग के रूप में आगे बढ़ता हुआ नजर आता है। और हम यूँ कह सकते हैं कि प्रकाश एक अनुप्रस्थ तरंग है। और प्रकाश को अनुप्रस्थ तरंग मानकर ही ध्रुवण की व्याख्या की जा सकी। हम कोई भी प्रकाश स्रोत लें, जैसे कि सूरज, बल्ब, ट्यूबलाइट, मोमबत्ती, इन सबसे प्रकाश एक विद्युत चुंबकीय तरंग के रूप में निकलता है। और ये विद्युत चुंबकीय तरंग इन स्रोतों में मौजूद असंख्य उत्तेजित परमाणुओं के वाइब्रेशन से निकलते हैं। और ये उत्तेजित परमाणु के इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेशंस किसी भी दिशा में हो सकते हैं। मान लीजिए ये आ, किसी भी प्रकाश स्रोत के परमाणु हैं जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेशन किसी भी दिशा में दे सकते हैं। यदि पहला वाला परमाणु इस दिशा में वाइब्रेशन दे रहा है तो दूसरा वाला किसी अन्य दिशा में, तीसरा किसी अन्य दिशा में, और इस प्रकार इन सारे उत्तेजित परमाणुओं के इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेशंस को हम देखें तो ये ऑल पॉसिबल डायरेक्शंस में हो सकते हैं, कुछ इस प्रकार। और इस प्रकार का प्रकाश जो कि किसी भी कॉमन प्रकाश स्रोत से प्राप्त होता है, जिसमें कि इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेशंस की सभी पॉसिबल डायरेक्शंस हो सकते हैं, इसे हम कहते हैं अध्रुवित प्रकाश। मतलब इस प्रकार के प्रकाश में इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेशंस यानी कि विद्युत क्षेत्र सदिश की एक सीमितता होती है, एक सिमेट्री होती है किसी भी पॉइंट के चारों तरफ। तो अध्रुवित प्रकाश को इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है। पर जब हम इसका रिप्रेजेंटेशन अपनी कॉपी में बार-बार करते हैं तो इस तरीके से दर्शाना थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगता है, इसलिए हम सारे इलेक्ट्रिक फील्ड सदिश को दो घटकों में रिजॉल्व कर देते हैं। हम जानते हैं किसी भी सदिश को उसके दो घटक हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल यानी कि क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर घटकों के रूप में रिजॉल्व किया जा सकता है। तो यहाँ भी जितने इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर्स हैं इसको हम दो घटक में रिजॉल्व कर देते हैं, एक वर्टिकल और दूसरा हॉरिजॉन्टल। और इस प्रकार अध्रुवित प्रकाश का रिप्रेजेंटेशन अब थोड़ा और सिंपल हो जाता है। ये तो अध्रुवित प्रकाश का फ्रंट व्यू रिप्रेजेंटेशन है, मतलब हम सामने से देखें तो हमें दो घटक एक दूसरे को लंबवत काटते हुए नजर आते हैं। लेकिन यदि इसी का हम साइड व्यू देखें, अगर हम इसको टिल्ट करके साइड कर दें तो उस समय ये रिप्रेजेंटेशन कुछ इस प्रकार हो जाएगा। ये तीर का निशान जो दिख रहा है ये ऑसिलेशंस या वाइब्रेशन इस कागज तल के समांतर रिप्रेजेंट करेगा और ये जो डॉट दिख रहा है वो ऐसे वाइब्रेशंस को रिप्रेजेंट करेगा जो कि इस कागज तल के लंबवत हो। इस अध्रुवित प्रकाश जिसमें विद्युत सदिश की सभी पॉसिबल कंपन की दिशाएं हैं और ये सभी पॉसिबल कंपन की दिशाएं तरंग संचरण की दिशा के लंबवत हैं। इसे हम किसी एक निश्चित प्लेन में कन्फाइंड कर देते हैं, सीमित कर देते हैं। इस घटना को ध्रुवण कहते हैं। और इस घटना के पश्चात जो प्रकाश प्राप्त होता है जिसमें कि इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेशन की दिशा किसी एक ही प्लेन में सीमित रहती है और ये प्लेन, ये तल उस तरंग संचरण की दिशा के लंबवत होता है। इस प्रकाश को हम ध्रुवित प्रकाश कहते हैं, यानी कि प्लेन पोलराइज्ड लाइट। प्रकाश में ध्रुवण की घटना को समझने से पहले हम सबसे पहले यांत्रिक तरंग में ध्रुवण की घटना को देखते हैं। हमने रस्सी में उत्पन्न होने वाले यांत्रिक तरंग को देखा है। जो रस्सी में तरंग उत्पन्न होता है वो एक अनुप्रस्थ तरंग होता है। हम एक रस्सी को एक कोने से पकड़े हों और दूसरे कोने में बांध दिए हों और जब उसको हम हिलाते हैं तो उनमें अनुप्रस्थ तरंग कुछ इस प्रकार उत्पन्न होते हैं। अगर रस्सी को हम गोल गोल इधर उधर हिलाएं तो ये अनुप्रस्थ तरंग ऑल पॉसिबल डायरेक्शंस में निकल सकते हैं। अब मान लीजिए इस रस्सी को हम गोल गोल घुमा रहे हैं और इसके सामने हमने एक स्लिट रख दिया है, मतलब एक खड्डा लिया है जिसको बीच में आयताकार रूप में काट दिया है।
अब जब हम इसको किसी भी पॉसिबल डायरेक्शन में घुमाएंगे तो वही कंपन इस खड्डे से, इस स्लिट से पार हो सकेगा जो इसके अक्ष के समांतर होगा। अगर हम इस स्लिट को रोटेट करते जाते हैं तो वही कंपन को ये पार करेगा जो इस स्लिट के समांतर होंगे। मान लीजिए हमने इसकी पोजीशन को फिक्स कर दिया है घुमाने के बाद, इसमें से केवल एक ही तल के कंपन पार हो सकते हैं। इस स्लिट को हम नाम देते हैं पोलराइज़र यानी कि ध्रुवक का। अब हम देख रहे हैं कि यहाँ पर जो कंपन की सभी दिशाएं थी वो अब सीमित हो गई हैं केवल एक ही दिशा में, जो कि इस स्लिट के अक्ष के समांतर है, और ये तरंग इस स्लिट के थ्रू आगे पार हो जाएगा। इसी स्लिट के सामने हम एक दूसरा स्लिट रख देते हैं, वो भी एक आयताकार स्लिट है और उतने ही साइज का है जितना कि हमने पहला स्लिट लिया था। अब इस स्लिट के अक्ष को हम इस पहले वाले स्लिट के समांतर रखते हैं, तो जो यांत्रिक तरंग इस रस्सी में उत्पन्न हो रहे हैं इस पहले वाले स्लिट के होते हुए इस दूसरे वाले स्लिट से भी गुजर जाएंगे। ये दूसरे वाले स्लिट को हम एनालाइजर यानी कि विश्लेषक नाम देते हैं, क्योंकि इसके द्वारा स्लिट से पार होने वाले तरंग को हम एनालाइज कर रहे हैं। अब धीरे-धीरे हम इस एनालाइजर को रोटेट करते हैं। हम जैसे-जैसे इसको रोटेट करते जाएंगे हम देखेंगे कि जो तरंग दोनों ही स्लिट में समान अक्ष होने पर आसानी से गुजर रहा था वो वाइब्रेशंस की दिशा कुछ रिस्ट्रिक्ट होते जा रही है और कम वाइब्रेशंस आगे की ओर पहुंच रहे हैं। और जब हम इस एनालाइजर को रोटेट करते हुए इस पहले वाले स्लिट यानी कि पोलराइजर के लंबवत रखते हैं, उस समय ये तरंग इस दूसरे स्लिट से आगे नहीं बढ़ पाएगा। जो घटना इन यांत्रिक तरंगों के साथ हुई वही घटना प्रकाश तरंगों के साथ भी हुई। फर्क ये है कि यांत्रिक तरंगों में हमने स्लिट का इस्तेमाल किया था, पर प्रकाश तरंग में इस घटना को देखने के लिए हमने कुछ, अ, क्रिस्टलीय पदार्थ जैसे कि टर्मलाइन क्रिस्टल या फिर निकोल प्रिज्म या फिर पोलराइड का इस्तेमाल किया। फिलहाल हम इस घटना को समझने के लिए टर्मलाइन क्रिस्टल का इस्तेमाल करते हैं। इस टर्मलाइन क्रिस्टल को इस प्रकार काटा जाता है कि इसका जो प्रकाशिक अक्ष है वो इसके तल पर स्थित होता है, और जब कोई अध्रुवित प्रकाश इस टर्मलाइन क्रिस्टल पर अपतित होती है तो वो केवल उन्हीं इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेशंस यानी कि विद्युत सदिश कंपनों को पार करता है जो इसके अक्ष के समांतर होती हैं। तो टर्मलाइन क्रिस्टल के इस अक्ष को, अ, पारित अक्ष या फिर पास एक्सिस भी कहते हैं।
अध्रुवित प्रकाश को हमने कुछ इस प्रकार रिप्रेजेंट किया था, जिसमें कि इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेशंस की ऑल डायरेक्शंस थे, लेकिन हर बार इस तरीके से ऑल डायरेक्शंस बनाना थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, इसलिए हमने इनको दो घटकों के रूप में रिजॉल्व कर दिया था और इस अध्रुवित प्रकाश का रिप्रेजेंटेशन कुछ इस प्रकार था। ये अध्रुवित प्रकाश जब तरंग संचरण की दिशा की ओर आगे बढ़ता है तो इस प्रकार से हम इसका रिप्रेजेंटेशन देते हैं, जिसमें एक तीर का निशान वर्टिकल होता है और उसके ऊपर डॉट्स लगे होते हैं। जो वर्टिकल तीर का निशान है वो इस कागज तल में कंपन की दिशा को बताते हैं, जबकि जो डॉट्स के निशान हैं वो इस कागज तल के लंबवत इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेशंस की दिशा को बताते हैं। अब यदि इस अध्रुवित प्रकाश को ध्रुवित कर दिया जाए, मतलब इसके इलेक्ट्रिक फील्ड सदिश की जो कंपन की दिशा है वो उसके तरंग संचरण की दिशा में किसी एक निश्चित प्लेन में सीमित कर दिया जाए, उस कंडीशन में इस ध्रुवित प्रकाश को हम इस प्रकार रिप्रेजेंट करते हैं, जिसमें या तो केवल इस तरह से तीर के निशान होते हैं या तो केवल ये डॉट्स के निशान, जो ये दर्शाते हैं कि कंपन किसी एक ही दिशा में सीमित हो गई है। यदि किसी रिप्रेजेंटेशन में हम तीर के निशान और डॉट्स को अलग-अलग स्थान पर लेते हैं, इसका मतलब वो आंशिक ध्रुवित प्रकाश होता है, पार्शियली पोलराइज्ड लाइट होता है।
अब हम अध्रुवित प्रकाश और समतल ध्रुवित प्रकाश में अंतर देखते हैं। इस प्रकाश में कंपन प्रकाश संचरण के लंबवत समतल में सभी दिशाओं में होते हैं। इस प्रकाश में कंपन प्रकाश संचरण के लंबवत तल में एक निश्चित दिशा में होते हैं। सूर्य, विद्युत बल्ब, मोमबत्ती आदि से प्राप्त प्रकाश अध्रुवित होता है। टूरमेलिन क्रिस्टल या पोलराइड से गुजरने के पश्चात प्राप्त प्रकाश समतल ध्रुवित प्रकाश होता है। इस प्रकाश को पोलराइड से गुजारने के बाद पोलराइड को प्रकाश किरणों के परितः घुमाएं तो प्रकाश की तीव्रता में परिवर्तन नहीं होता। इस प्रकाश को पोलराइड से गुजारने के बाद पोलराइड को प्रकाश किरणों के परितः घुमाने पर प्रकाश की तीव्रता में परिवर्तन होता है।
अब इस प्रयोग द्वारा हम प्रकाश में ध्रुवण की घटना को समझते हैं। यहाँ पर सभी एक्सिस में वाइब्रेशन एक अध्रुवित प्रकाश स्रोत को बता रहा है। अब ये अध्रुवित प्रकाश स्रोत इस प्रकार रिप्रेजेंट किया जा रहा है जो कि इस तरंग संचरण की दिशा के लंबवत है, यानी कि तरंग संचरण की दिशा आगे की ओर है। जब प्रकाश आगे की ओर बढ़ेगा और उसके रास्ते में एक टर्मलाइन क्रिस्टल रख देते हैं। अब इस अध्रुवित प्रकाश के मार्ग में हम एक टर्मलाइन क्रिस्टल रख देते हैं। टर्मलाइन क्रिस्टल रखने पर जितने भी कंपन इस टर्मलाइन क्रिस्टल के पास एक्सिस, पारित एक्सिस के समांतर होंगे, वही इस टर्मलाइन क्रिस्टल से आगे बढ़ेंगे, जिसको हम देख पाएँगे। फर्क अब ये हो जाएगा कि जब ये क्रिस्टल नहीं रखा था तो प्रकाश की तीव्रता अधिक थी, पर टर्मलाइन क्रिस्टल से गुजरने के बाद इस प्रकाश की तीव्रता कम हो गई, क्योंकि इस टर्मलाइन क्रिस्टल ने केवल उन्हीं इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेशंस को पार किया जो इसके एक्सिस के समांतर थे, इसीलिए इस प्रकाश की तीव्रता कम हो गई। यानी कि ये अनपोलराइज्ड लाइट को प्लेन पोलराइज्ड लाइट में कन्वर्ट कर रहा है, इसलिए इसका नाम पोलराइजर रखा गया। अब इस टर्मलाइन क्रिस्टल को हम यदि रोटेट करते हैं तो ध्रुवित प्रकाश की तीव्रता में कोई परिवर्तन नहीं होगा, क्योंकि अध्रुवित प्रकाश में तो सभी पॉसिबल डायरेक्शंस में इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेशंस हैं। तो यदि हम किसी भी डायरेक्शन में इस पोलराइजर को रोटेट करें तो उतने ही कंपन इस पोलराइजर से आगे बढ़ेंगे। तो पोलराइजर को किसी भी स्थिति में रखा जाए, उससे निकलने वाली तीव्रता समान ही रहेगी। लेकिन यदि इसके सामने एक दूसरा टर्मलाइन क्रिस्टल रख दिया जाए, उस कंडीशन में इन दोनों टर्मलाइन क्रिस्टल के एक्सिस के बीच का कोण डिसाइड करता है कि आगे बढ़ने वाली ध्रुवित प्रकाश की तीव्रता क्या होगी। यदि दोनों के अक्ष समांतर है, उस कंडीशन में वो सारे इलेक्ट्रिक वाइब्रेशंस पहले वाले टर्मलाइन क्रिस्टल से आगे बढ़ रहे थे, दूसरे वाले टर्मलाइन क्रिस्टल से भी पास हो जाएँगे और आगे बढ़ जाएँगे। उस कंडीशन में प्रकाश की तीव्रता सेम होगी। लेकिन जैसे जैसे इस दूसरे टर्मलाइन क्रिस्टल बी को रोटेट किया जाता है, तो अब ये इस ध्रुवित प्रकाश के वाइब्रेशंस को रिस्ट्रिक्ट करेंगे और धीरे-धीरे हम टर्मलाइन क्रिस्टल को इतना घुमा देते हैं कि वो पहले वाले टर्मलाइन क्रिस्टल की तुलना में लंबवत हो जाए। उस कंडीशन में इस दूसरे वाले टर्मलाइन क्रिस्टल के पार प्रकाश की तीव्रता बिल्कुल शून्य हो जाती है। वो इसलिए क्योंकि पहले वाले टर्मलाइन क्रिस्टल से जिस तल पर वाइब्रेशंस निकल रहे थे, अब इस दूसरे वाले टर्मलाइन क्रिस्टल का तल उसके परपेंडिकुलर हो गया है, तो वो वाइब्रेशंस अब अक्ष से पार नहीं हो पा रहे हैं, जो ये सिद्ध करते हैं कि प्रकाश अनुदैर्ध्य तरंग नहीं बल्कि अनुप्रस्थ तरंग है। क्योंकि ये अनुदैर्ध्य तरंग होता तो प्रकाश दूसरे वाले क्रिस्टल से भी पार हो जाता।
दूसरे वाले क्रिस्टल को हम एनालाइजर यानी कि विश्लेषक कहते हैं, क्योंकि उसी की सहायता से हम ये एनालाइज कर पाते हैं, ये विश्लेषण कर पाते हैं कि जो प्रकाश मौजूद है वो ध्रुवित है या अध्रुवित। जब कोई अध्रुवित प्रकाश किसी ध्रुवक से पार होता है तो उसके कंपन की दिशा रिस्ट्रिक्ट हो जाती है। और यहाँ पर हम दो शब्द हैं जिसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, एक ध्रुवण तल और दूसरा कंपन तल। जिस तल में ये कंपन रिस्ट्रिक्ट हो गए हैं उस तल को हम कहते हैं कंपन तल, लेकिन इस तल के लंबवत जो तल होगा उसे हम कहेंगे ध्रुवण तल। और ये कंपन तल और ध्रुवण तल दोनों ही तरंग संचरण की दिशा के लंबवत होंगे। प्रयोग में हमने ये भी देखा कि अध्रुवित प्रकाश इस ध्रुवक से गुजर रहा था तो वो ध्रुवित हो गया, और जब यही ध्रुवित प्रकाश इस विश्लेषक से गुजरा तो इस विश्लेषक को घुमाने पर इस ध्रुवित प्रकाश की तीव्रता में परिवर्तन हो रहा था। इस विश्लेषक से प्राप्त ध्रुवित प्रकाश की तीव्रता में जो परिवर्तन है वो मेलस लॉ के अनुसार दिया जाता है। मेलस के अनुसार हमने ये देखा जो विश्लेषक से प्राप्त प्रकाश की तीव्रता थी वो निर्भर कर रही थी इस ध्रुवक और विश्लेषक के बीच के कोण पर, और इसी आधार पर विश्लेषक से प्राप्त तीव्रता के लिए मेलस ने एक नियम दिया जिसके अनुसार I समानुपाती होती है कॉस स्क्वायर थीटा के, जहां पर I इस विश्लेषक से प्राप्त ध्रुवित प्रकाश की तीव्रता है और थीटा इस ध्रुवक और विश्लेषक के अक्षों के बीच का कोण है। यदि हम समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो एक समानुपातिक नियतांक लगाते हैं। यहाँ पर वो समानुपातिक नियतांक है आई ज़ीरो और I बराबर हो जाएगा I zero cos square theta, जहाँ पर ये जो आई ज़ीरो है इस ध्रुवक से ध्रुवण के पश्चात प्राप्त प्रकाश की तीव्रता है। अब हम इस मेलस के नियम का डेरिवेशन देखते हैं। इसके लिए हमने एक ध्रुवक लिया है और एक एनालाइजर लिया है। ध्रुवक के अक्ष को हम ओपी से दर्शाएंगे क्योंकि इसको पोलराइजर बोलते हैं, और विश्लेषक के अक्ष को हम OA से दर्शाएंगे क्योंकि इसको हम लोग एनालाइजर बोलते हैं। मान लीजिए इस ध्रुवक के अक्ष और इस विश्लेषक के अक्ष के बीच में थीटा कोण है। ध्रुवक से प्राप्त जो ध्रुवित प्रकाश है उसका आयाम A है, जिसको हमने इस छोटे से तीर से दर्शाया है।
अब ये आयाम, इसको हम इसके दो घटकों के रूप में बांट सकते हैं, एक क्षैतिज घटक और दूसरा ऊर्ध्वाधर घटक। तो इस आयाम ए का क्षैतिज घटक होगा ए कॉस थीटा, जो कि इस विश्लेषक के अक्ष के ही अनुदिश होगा। इसका, इस आयाम का ऊर्ध्वाधर घटक होगा ए साइन थीटा, जो इस विश्लेषक के अक्ष के लंबवत होगा। इस प्रकार इस विश्लेषक से जो निर्गत प्रकाश होगा उसका आयाम ए कॉस थीटा होगा और इस विश्लेषक से प्राप्त प्रकाश की तीव्रता हम निकालेंगे फॉर्मूले से। तीव्रता समानुपाती होती है आयाम के वर्ग के। तो हम इस विश्लेषक से प्राप्त प्रकाश की तीव्रता आई समानुपाती है लिखेंगे इसके आयाम के, यानी कि ए कॉस थीटा का स्क्वायर, और यहाँ से आई बराबर हो जाएगा, एक समानुपातिक नियतांक लगाएंगे के, और यहाँ वर्ग करेंगे तो A square cos square theta. A किसका आयाम था? ध्रुवक से निकलने वाले प्रकाश का। तो अगर इसका वर्ग करते हैं तो इस ध्रुवक से प्राप्त प्रकाश की तीव्रता इस आयाम के समानुपाती होगी, यानी कि आई जीरो समानुपाती होगा ए स्क्वायर के, और एक समानुपातिक नियतांक लगाएंगे तो आई बराबर के ए स्क्वायर होगा, यानी कि ये जो के ए स्क्वायर है ये ध्रुवक से प्राप्त ध्रुवित प्रकाश की तीव्रता होगी। इसलिए हम यहाँ पर लिख सकते हैं आई बराबर I zero cos square theta, और यही मेलस का नियम है। इस नियम के अनुसार तीन स्थितियां हो सकती है। यदि थीटा बराबर जीरो हो, यानी कि ध्रुवक और विश्लेषक दोनों के अक्ष एक दूसरे के समांतर होंगे, उस कंडीशन में कॉस जीरो बराबर वन होता है, तो आई बराबर हो जाएगा आई जीरो। इस केस में ध्रुवक से प्राप्त ध्रुवित प्रकाश की तीव्रता और विश्लेषक से प्राप्त ध्रुवित प्रकाश की तीव्रता ये दोनों सेम होंगे, यानी कि इस कंडीशन में तीव्रता अधिकतम होगी। अब दूसरी स्थिति लेते हैं जहां पर थीटा बराबर 90 डिग्री हो, यानी कि ध्रुवक के अक्ष और इस विश्लेषक के अक्ष दोनों एक दूसरे के लंबवत हुए, उस कंडीशन में कॉस 90 का मान जीरो होता है, तो आई बराबर जीरो हो जाएगा। इसका मतलब जो एनालाइजर के बाद शून्य तीव्रता की स्थिति होगी। यहाँ पर हमने अध्रुवित प्रकाश के सामने एक ध्रुवक रखा था, उससे प्राप्त प्रकाश की तीव्रता में क्या परिवर्तन होगा। ध्रुवित प्रकाश चूंकि सभी दिशाओं में इलेक्ट्रिक फील्ड वाइब्रेशन देता है और उसके सामने ध्रुवक रखा गया है जिसको घुमाया जा रहा है, यानी कि यहाँ पर कोण का मान हो जाएगा जीरो से लेकर टू पाई के बीच में। तो हम यहाँ पर कॉस स्क्वायर थीटा का औसत मान निकालेंगे।
हम जानते हैं कॉस स्क्वायर थीटा बराबर होता है one plus cos two theta upon two. तो ये सूत्र यहाँ पर रखने पर हमें मिलेगा I बराबर I zero cos square theta का औसत मान, और हम लिख सकते हैं I बराबर I zero one plus cos two theta upon two का औसत मान। यहाँ से टू अगर हम ब्रैकेट के बाहर ले लें तो हमें मिलेगा I बराबर I zero one plus cos two theta का औसत मान, और कॉस टू थीटा का औसत मान शून्य होगा, क्योंकि कंप्लीट सर्कल के लिए यदि हम देखें तो कॉस का अधिकतम मान प्लस वन होता है और न्यूनतम मान माइनस वन होता है, इसलिए जब इसका औसत निकालेंगे तो ये हमको शून्य प्राप्त होगा। तो हम लिख सकते हैं I बराबर I zero upon two one plus zero और I बराबर आई ज़ीरो अपॉन टू, या यूँ कहें कि अध्रुवित प्रकाश की तीव्रता किसी ध्रुवक से पार होने पर आधी हो जाती है। और जब हम निर्गत प्रकाश की तीव्रता और ध्रुवक और विश्लेषक के बीच के कोण में एक ग्राफ से रिप्रेजेंट करें तो वो ग्राफ कुछ इस प्रकार होगा। हमने y अक्ष में निर्गत प्रकाश की तीव्रता ली है और x अक्ष में दोनों के बीच का कोण pi by two, three pi by two, five pi by two होगा, तो उस समय निर्गत प्रकाश की तीव्रता शून्य होगी। और जब कोण pi, two pi, four pi, six pi होगा तो निर्गत प्रकाश की तीव्रता अधिक होगी। तो इस प्रकार विश्लेषक को घुमाने पर इस तरीके से ये ग्राफ आगे बढ़ता हुआ नजर आएगा। ध्रुवित प्रकाश प्राप्त करने की कई प्रक्रिया है। सबसे पहले साइंटिस्ट मेलस ने परावर्तन के द्वारा ध्रुवित प्रकाश को प्राप्त किया था। उन्होंने किसी भी अध्रुवित प्रकाश को किसी पारदर्शी माध्यम में अपतित किया और ये पाया जब अध्रुवित प्रकाश किसी पारदर्शी माध्यम में अपतित होता है तो उसमें दो घटनाएँ होती हैं, एक परावर्तन और दूसरा अपवर्तन। जो अपवर्तित प्रकाश है वो तो अध्रुवित ही होता है, लेकिन जो परावर्तित प्रकाश होती है वो आंशिक रूप से ध्रुवित होती है। साइंटिस्ट ब्रूस्टर ने इस घटना का और डिटेल में अध्ययन किया और उन्होंने बताया कि ये जो परावर्तित प्रकाश में ध्रुवण की मात्रा है वो निर्भर करती है इस अध्रुवित प्रकाश के अपतन कोण पर। यदि अपतन कोण का मान बढ़ाया जाए तो इस परावर्तित प्रकाश में ध्रुवण की मात्रा भी बढ़ते जाती है और एक ऐसी स्थिति आती है अपतन कोण की जहां पर ये परावर्तित प्रकाश पूर्ण रूप से ध्रुवित हो जाता है और इस अपतन कोण के न्यूनतम मान को जिस पर प्रकाश किसी पारदर्शी माध्यम में अपतित होने पर परावर्तित प्रकाश पूर्ण रूप से समतल ध्रुवित हो जाए, उसे हम ब्रूस्टर कोण कहते हैं। और साधारणतः अपतन कोण को आई से दर्शाया जाता है तो ब्रूस्टर कोण को आई बी से दर्शाया जाता है। और ब्रूस्टर ने देखा कि इस ब्रूस्टर कोण का मान दो कारकों पर निर्भर करता है। पहला इस पारदर्शी माध्यम के अपवर्तनांक पर और दूसरा प्रयुक्त प्रकाश के तरंग दैर्ध्य पर। उन्होंने इस पारदर्शी माध्यम के अपवर्तनांक और ब्रूस्टर कोण के बीच में एक संबंध बताया। उन्होंने बताया कि किसी भी पारदर्शी माध्यम का अपवर्तनांक उसके ब्रूस्टर कोण की स्पर्शिया के बराबर होता है। यानी सूत्र अनुसार हम देखें तो म्यू बराबर टेन आई बी। अब इसको हम सिद्ध करते हैं। चित्र में हम देख रहे हैं कि एक अध्रुवित प्रकाश आ रहा है जो कि ब्रूस्टर कोण पर आपतित है, जिसे हम आई बी से दर्शा रहे हैं। अब ये प्रकाश जो अपवर्तित हो गया है वो भी अध्रुवित है, जिसका अपवर्तन कोण आर है, और जो प्रकाश परावर्तित हुआ है इस ब्रूस्टर कोण पर वो पूर्ण रूप से समतल ध्रुवित प्रकाश है। और हम जानते हैं परावर्तन के नियम से कि अपतन कोण बराबर परावर्तन कोण होता है, तो यहाँ पे हम परावर्तन कोण को भी आई बी लेंगे। साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि जो परावर्तित प्रकाश है और ये जो अपवर्तित प्रकाश है, इन दोनों के बीच का कोण भी 90 डिग्री होता है। तो ब्रूस्टर के नियम को सिद्ध करने से पहले हम इसे सिद्ध करते हैं और उसके बाद ब्रूस्टर के नियम का निगमन करेंगे। हम जानते हैं स्नेल के नियम के अनुसार किसी भी माध्यम का अपवर्तनांक म्यू बराबर होता है sine I upon sine R. यहाँ पर प्रकाश इस वायु से इस माध्यम में प्रवेश कर रही है, तो यहाँ पर म्यू बराबर होगा sine I B upon sine R. इसे हम दे देते हैं समीकरण एक। पर ब्रूस्टर के नियम के अनुसार म्यू बराबर होता है टेन आई बी, तो म्यू बराबर होगा sine I B upon cos I B. इसे हम दे देते हैं समीकरण दो। अब इन दोनों समीकरण को देखें तो ये दोनों ही माध्यम के अपवर्तनांक के लिए हैं, तो इनको बराबर कर देते हैं। हमें मिलेगा sine I B upon sine R equal to sine I B upon cos I B. इन दोनों पक्षों से साइन आई बी कैंसिल होने पर हमें मिलेगा साइन are बराबर कॉस आई बी। और यहाँ से हम लिख सकते हैं sine R equal to sine 90 minus I B, क्योंकि हम जानते हैं साइन 90 माइनस थीटा होता है कॉस थीटा। दोनों पक्षों से साइन हटा देते हैं, क्योंकि यदि किसी कोण की जिया बराबर हो, इसका मतलब वो कोण भी बराबर होता है, तो उस कंडीशन में आर बराबर हो जाएगा 90 माइनस आई बी, और यहाँ से हमें मिलेगा I B plus R equal to 90।
और यदि इस सरल कोण straight angle P B Q को हम देखें तो ये पी बी क्यू बराबर होगा 180 डिग्री और यहाँ पर इस सरल कोण में तीन एंगल हैं तो ये तीनों का योग मिलाकर होना चाहिए 180 डिग्री। इसलिए हम लिख सकते हैं angle P B C plus angle C B D plus angle Q B D बराबर 180 degree. Angle P B C कितना है? आई बी के बराबर है। एंगल क्यू बी डी कितना है? ये आर के बराबर है। तो हम यहाँ लिखेंगे I plus angle C B D plus R equal to 180 और यहाँ से angle C B D plus 90 equal to होगा 180 और एंगल सी बी डी बराबर मिलेगा 90। ये एंगल सी बी डी ये किसके बीच का कोण है? परावर्तित प्रकाश और अपवर्तित प्रकाश। इसका मतलब परावर्तित प्रकाश और अपवर्तित प्रकाश एक दूसरे के लंबवत होते हैं। अब यहीं से हम आगे बढ़ें तो angle N B C plus angle N B D ये होगा 90 डिग्री। एंगल एन बी सी को हम लिख सकते हैं 90 माइनस आई बी और एंगल एन बी डी को हम लिख सकते हैं 90 माइनस are. तो 90 minus I B plus 90 minus R equal to हो जाएगा 90 और 180 minus 90 minus I B minus R equal to 0 और हम यूँ लिख सकते हैं 90 minus I B minus R equal to 0 और यहाँ से मिलेगा आर बराबर 90 माइनस आई बी। और स्नेल के नियम से हम जानते हैं किसी भी माध्यम का अपवर्तनांक म्यू बराबर होता है sine I upon sine R. अब इस आर के स्थान पर हम 90 माइनस आई बी लिखेंगे तो ये समीकरण बन जाएगा म्यू बराबर sine I B upon sine 90 minus I B और म्यू बराबर होगा sine I B upon cos I B और साइन अपॉन कॉस होता है टेन, यानी कि म्यू बराबर हो जाएगा टेन आई बी। और इस प्रकार ब्रूस्टर का नियम हम सिद्ध करते हैं।
बोर्ड एग्जाम में भी इस टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं, जैसे कि ब्रूस्टर का नियम लिखिए और उसे सिद्ध कीजिए, या फिर ब्रूस्टर के नियम के आधार पर ये सिद्ध कीजिए कि आपतन कोण पर परावर्तित प्रकाश और अपवर्तित प्रकाश दोनों एक दूसरे के परस्पर लंबवत होते हैं। और ब्रूस्टर के नियम की सहायता से, यानी कि सूत्र म्यू बराबर टेन I P की सहायता से हम किसी भी पारदर्शी माध्यम के लिए उसका ब्रूस्टर कोण ज्ञात कर सकते हैं। जैसे कि जल, जिसका निरपेक्ष अपवर्तनांक यानी कि उसका अपवर्तनांक वायु की तुलना में 1.33 होता है, तो इसके लिए ब्रूस्टर कोण का मान 53 डिग्री होता है। और कांच, जिसका निरपेक्ष अपवर्तनांक 1.5 है, उसके लिए ब्रूस्टर कोण का मान 57 डिग्री होता है।
इस पारदर्शी माध्यम से जो प्रकाश परावर्तित हो रहा है वो ध्रुवित कैसे हो जाता है? यदि हम देखें तो ये जो आपतित प्रकाश है इस पारदर्शी माध्यम में, ये तो अध्रुवित है, जिसमें कंपन की सारी दिशाएं इस आपतित किरण के लंबवत मौजूद हैं। लेकिन हम सारी कंपन की दिशाओं को केवल दो घटकों में रिजॉल्व कर देते हैं, एक समांतर और दूसरा लंबवत। यहाँ पर जो तीर के निशान दिख रहे हैं वो ऐसे कंपन हैं जो इस, अ, अपतन तल के समांतर हो, और जो डॉट्स हैं वो ऐसे कंपन हैं जो इस अपतन तल के लंबवत हो। जब ये अध्रुवित प्रकाश इस माध्यम में आपतित होता है, इस माध्यम में मौजूद परमाणुओं के इलेक्ट्रॉन भी इसी प्रकार समांतर और लंबवत दिशा में कंपन करने लगते हैं, जिनके कारण प्रकाश उत्पन्न होता है। अपतन तल के समांतर कंपन परावर्तित प्रकाश के अनुदिश होता है, इसलिए यह परावर्तित प्रकाश की दिशा में अनुप्रस्थ तरंग उत्पन्न नहीं कर पाता। पर अपतन तल के लंबवत कंपन परावर्तित प्रकाश की दिशा में अनुप्रस्थ तरंग उत्पन्न करते हैं, और जब अपतन कोण का मान ध्रुवण कोण के बराबर हो जाता है, उस कंडीशन में परावर्तित प्रकाश पूर्ण तरह से समतल ध्रुवित हो जाता है। और इस तरह से हम परावर्तन के पश्चात एक समतल ध्रुवित प्रकाश उत्पन्न कर सकते हैं। समतल ध्रुवित प्रकाश प्रकीर्णन की प्रक्रिया द्वारा भी उत्पन्न किया जा सकता है। इसे सबसे पहले बताया था साइंटिस्ट रेले ने। हम जानते हैं कि प्रकाश जब उसकी कोटि के अणुओं से टकराता है तो वहाँ पर अंतःक्रिया होती है, ऊर्जा का आदान प्रदान होता है, जिसके कारण प्रकाश स्कैटर हो जाता है। वहाँ पे प्रकीर्णन की प्रक्रिया होती है। अगर कोई अध्रुवित प्रकाश, अ, एटमॉस्फेयर में मौजूद अणुओं से टकरा रहा है, जनरली ये अध्रुवित प्रकाश जो सूर्य से आता है वो एटमॉस्फेयर में मौजूद नाइट्रोजन के अणुओं से टकराता है और इन्हीं से प्रकीर्णन की प्रक्रिया होती है। तो जो नाइट्रोजन में मौजूद इलेक्ट्रॉन होते हैं वो भी कंपन करने लगते हैं। जिस प्रकार अध्रुवित प्रकाश में लंबवत और समांतर दोनों ही कंपन होते हैं, अब उसी प्रकार नाइट्रोजन के इलेक्ट्रॉन में भी लंबवत और समांतर दोनों ही प्रकार के कंपन उत्पन्न होंगे, जिसके कारण फिर से प्रकाश तरंग उत्पन्न होगी, क्योंकि हम जानते हैं कि प्रकाश एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। अब प्रकीर्णन के पश्चात यदि ऐसी तरंग उत्पन्न हो रही है जो आपतित तरंग के, अ, समांतर हो, सीधी आगे जारी हो, तो वो प्रकाश अध्रुवित होगी। लेकिन जो प्रकाश इसकी दिशा के लंबवत उत्पन्न होगी वो प्रकाश पूर्ण रूप से समतल ध्रुवित होगी, और जो प्रकाश किसी अन्य कोण में उत्पन्न हो रही है वो आंशिक रूप से ध्रुवित होगी, यानी कि पार्शियली पोलराइज्ड लाइट होगी।
ऐसा इसलिए कि जो समांतर कंपन हैं वो प्रेक्षक की दिशा के अनुदिश होंगे, इसलिए वो प्रेक्षक की दिशा में अनुप्रस्थ तरंग उत्पन्न नहीं करते। लेकिन जो लंबवत कंपन होते हैं वो प्रेक्षक की दिशा में अनुप्रस्थ तरंग उत्पन्न होते हैं, इसलिए प्रेक्षक के नेत्र में जो तरंग दिखाई देता है वो पूर्ण रूप से समतल ध्रुवित होता है, जिसकी कंपन की दिशा लंबवत होती है। मान लीजिए आप के कागज तल को देखें, आपके कॉपी के या इस बोर्ड के कागज तल को देखें, तो वे ही अनुप्रस्थ तरंग आपको नजर आते हैं जिसके कंपन की दिशा इस बोर्ड के तल के या फिर आपके कॉपी के कागज के तल के लंबवत होगी। और इस प्रकार प्रकीर्णन से भी समतल ध्रुवित प्रकाश उत्पन्न किया जा सकता है। साइंटिस्ट बार्थोलिनस ने एक प्रयोग किया। उन्होंने इस प्रयोग में कैल्साइट क्रिस्टल का उपयोग किया और जब कैल्साइट क्रिस्टल पर सामान्य प्रकाश स्रोत से अध्रुवित प्रकाश अपतित हुआ तो ये अध्रुवित प्रकाश अपवर्तन के पश्चात दो किरणों में बंट गया और इस प्रकार के अपवर्तन को द्विअपवर्तन कहते हैं, जिनमें कि दो अपवर्तित प्रकाश तरंगें उत्पन्न होती हैं, जिनमें से एक प्रकाश तरंग को हम साधारण प्रकाश कहते हैं और दूसरे वाले को असाधारण, यानी कि ऑर्डिनरी, और दूसरा है एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। ये घटना केवल कैल्साइट क्रिस्टल में ही नहीं होती, बल्कि टर्मलाइन क्रिस्टल, माइका और क्वार्ट्ज में भी द्विअपवर्तन की घटना देखने को मिली। यदि अपवर्तन के पश्चात दो किरणें मिल रही हैं, इसका मतलब किसी भी वस्तु के दो प्रतिबिंब प्राप्त होंगे। मान लीजिए यदि हम पेपर में एक इंक का डॉट लेते हैं और उसको कैल्साइट क्रिस्टल के थ्रू ऑब्जर्व करते हैं, तो कैल्साइट क्रिस्टल से देखने पर इस एक इंक डॉट के दो प्रतिबिंब नजर आएंगे। एक प्रतिबिंब तो ऑर्डिनरी प्रकाश किरण के द्वारा तैयार हुआ होगा और दूसरा, अ, प्रतिबिंब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रकाश किरण के द्वारा प्राप्त हुआ होगा। अब दोनों में क्या फर्क आता है? इन दोनों में से कौन सा ऑर्डिनरी, अ, प्रकाश से बना और कौन सा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी? यदि इस, अ, कैल्साइट क्रिस्टल को हम रोटेट करते हैं, गोल गोल घुमाते हैं अपने अक्ष पर, तो एक इमेज इसमें अपने पोजीशन पे ही स्टेशनरी है, जबकि दूसरा इमेज हम देख रहे हैं कि पहले वाले की तुलना में गोल गोल रोटेट कर रहा है, जैसे कि हम इस कैल्साइट क्रिस्टल को घुमा रहे हैं। तो जो स्टेशनरी रुका हुआ स्थिर प्रतिबिंब हमको प्राप्त हो रहा है वो साधारण अपवर्तित प्रकाश यानी कि ऑर्डिनरी रिफ्रैक्टेड रे के द्वारा प्राप्त हुआ है, और जो गोल गोल घूम रहा है वो असाधारण प्रकाश किरण यानी कि एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, अ, रिफ्रैक्टेड लाइट के द्वारा प्राप्त हो रहा है। ये जो साधारण अपवर्तित प्रकाश किरण है ये स्नेल के नियम का पालन करती है और इस किरण के लिए क्रिस्टल के सभी दिशाओं में, अ, अपवर्तनांक का मान समान होता है।
और क्रिस्टल के सभी दिशाओं में इसकी वेलोसिटी यानी कि इसकी चाल भी समान होती है। और इस साधारण किरण में कंपन अपतन तल के लंबवत होता है, जबकि इसके विपरीत हम असाधारण किरणों को देखें तो ये स्नेल के नियम का पालन नहीं करती और इस किरण के लिए क्रिस्टल की भिन्न भिन्न दिशाओं में अपवर्तनांक का मान भी भिन्न भिन्न होता है और साथ ही क्रिस्टल के भिन्न भिन्न दिशाओं में इनका चाल भी अलग-अलग होता है और असाधारण किरणों में कंपन अपतन तल के समांतर होता है। यदि हम साधारण किरणों के कॉरस्पॉन्डिंग तरंगाग्र देखें तो वो गोलीय होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि एक बिंदु स्रोत से गोलीय तरंगाग्र उत्पन्न होते हैं, लेकिन वहीं पर एक बिंदु स्रोत से उत्पन्न असाधारण तरंगों के कोरस्पॉन्डिंग तरंगाग्र देखें तो वो इलिप्टिकल होता है, यानी कि अंडाकार होता है। इसी कारण इनके बिहेवियर में चेंज आ जाता है। लेकिन इस क्रिस्टल के अंदर एक ऐसा अक्ष होगा जिसकी दिशा में इन दोनों ही किरणों की चाल एक समान होगी और इसे हम उस क्रिस्टल का प्रकाशिक अक्ष यानी कि ऑप्टिकल एक्सिस कहते हैं। यदि वायु या निर्वात की बात करें तो इनमें समदैशिक गुण होता है, यानी कि आइसोट्रोपिक प्रॉपर्टी होती है, इसलिए इन दोनों किरणों में अंतर नहीं होता। लेकिन यदि क्रिस्टल को देखें तो क्रिस्टल विषमदैशिक गुण वाला होता है, यानी कि उनमें एनआइसोट्रोपिक प्रॉपर्टी होती है, इसीलिए ये दोनों ही किरण पृथक पृथक होते हैं। और जब इन दोनों किरणों को किसी विधि द्वारा पृथक रूप में प्राप्त कर लिया जाता है तो ये समतल ध्रुवित प्रकाश होता है। जब टर्मलाइन क्रिस्टल को इस प्रकार काटा जाता है कि इसका प्रकाश अक्ष इसके मुख्य परिच्छेद यानी कि जो इसका क्रॉस सेक्शन है उसके समांतर हो और इस पर जब कोई अध्रुवित प्रकाश आपतित होगी तो उस समय अपवर्तन के पश्चात ये दो किरणों में बढ़ जाएगी, यानी कि साधारण अपवर्तित किरण और असाधारण अपवर्तित किरण, और ये दोनों ही किरण समतल ध्रुवित होंगे। लेकिन इस क्रिस्टल के अंदर से ऐसे ही किरण पार हो पाएगी जिसका कंपन तल इसके मुख्य अक्ष के समांतर हो और दूसरा जिसका कंपन इसके लंबवत हो उसके वो इस टर्मलाइन क्रिस्टल के द्वारा रोक दिया जाएगा। और इस प्रक्रिया को जिसमें कि एक किरण पार हो जाती है और दूसरी किरण वहीं रुक जाती है, और वह प्रक्रिया जिसमें कि वह प्रकाश जिसका कंपन इस टर्मलाइन क्रिस्टल के अक्ष के समांतर हो वो पार हो जा रहा है और दूसरा प्रकाश जिसका कंपन इस टर्मलाइन क्रिस्टल के प्रकाश अक्ष के लंबवत है वो रुक जा रहा है। इस प्रक्रिया को हम कहते हैं सेलेक्टिव एब्जॉर्प्शन, यानी कि वर्णात्मक अवशोषण। और वर्णात्मक अवशोषण के इसी गुण को हम द्विवर्णता के नाम से भी जानते हैं, जिसे इंग्लिश में डाइक्रोइज्म कहते हैं। इस प्रकार जो डाइक्रोइक क्रिस्टल होते हैं वो केवल ऐसे ही प्रकाश को पार करते हैं जिनके कंपन उनके अक्ष के समांतर हों और उन सारे प्रकाश को एब्जॉर्व कर लेते हैं जिनका कंपन उसके तल के लंबवत हो। क्रिस्टल के इसी वर्णात्मक गुण का इस्तेमाल करके सबसे पहले scientist Edwin E H Land ने पोलराइड्स का निर्माण किया। पोलराइड्स ऐसी युक्तियां होती हैं जिनके द्वारा समतल ध्रुवित प्रकाश पुंज को उत्पन्न किया जा सकता है। इन पोलराइड्स में नाइट्रोसेलुलोज की एक पतली फिल्म होती है जिसमें कार्बन कंपाउंड जैसे कि हेरपाथाइट या फिर आइडोक्यूनिन सल्फेट के अति सूक्ष्म क्रिस्टल कुछ इस प्रकार बैठा दिए जाते हैं कि सभी क्रिस्टल के प्रकाश अक्ष समांतर हो और ये क्रिस्टल द्विवर्णक होते हैं जो ऐसे प्रकाश को रोक देते हैं या अवशोषित कर लेते हैं जिनका कंपन इनके प्रकाश अक्ष के लंबवत हो। तो इनमें से जो प्रकाश उत्पन्न होता है वो समतल ध्रुवित प्रकाश होता है जिनका कंपन इस पोलराइड के प्रकाश अक्ष के समांतर हो। इस फिल्म के दोनों ओर कांच की दो प्लेट होती है। ये कांच की दोनों प्लेटें केवल इसको यांत्रिक सपोर्ट देने के लिए होती है और इस प्रकार पोलराइड्स का निर्माण किया जाता है। अब हम इन पोलराइड्स के उपयोग देखते हैं। सबसे पहले तो पोलराइड्स का उपयोग समतल ध्रुवित प्रकाश उत्पन्न करने के लिए किया जाता है, क्योंकि हम जानते हैं कि अध्रुवित प्रकाश जब इन पोलराइड्स पर आपतित होगा तो ये पोलराइड्स उन सारे कंपन को रोक देंगे जो कि इसके अक्ष के लंबवत हैं। तो जो प्रकाश इससे हमको प्राप्त होगा वो समतल ध्रुवित होगा जिसका कंपन इस पोलराइड के तल के समांतर होगा। इन पोलराइड्स का इस्तेमाल प्रकाश के संसूचन में किया जाता है, मतलब प्रकाश ध्रुवित है या अध्रुवित, इसको हम इन पोलराइड्स की सहायता से पता कर सकते हैं। यदि हम किसी प्रकाश के सामने पोलराइड्स को रख दिए और पोलराइड्स को रोटेट करने पर उससे आगे प्राप्त प्रकाश की तीव्रता में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब वह प्रकाश अध्रुवित प्रकाश है, क्योंकि इस अध्रुवित प्रकाश में सभी पॉसिबल कंपन की दिशाएं होंगी और जब हम इस पोलराइड्स को रोटेट कर रहे होंगे तो कोई ना कोई कंपन की दिशा इस पोलराइड के अक्ष के समांतर होगी। इसलिए हर बार जब हम पोलराइड को घुमाते जाएंगे तो एक वही सेम तीव्रता का प्रकाश हमको पोलराइड के पार मिलते जाएगा, इसलिए वो प्रकाश अध्रुवित होगा।
लेकिन यदि पोलराइड को घुमाया जा रहा है और प्राप्त प्रकाश की तीव्रता में परिवर्तन हो रहा है तो वो प्रकाश अध्रुवित प्रकाश नहीं है, तो वह प्रकाश समतल ध्रुवित होगा। यदि उसको एक बार घुमाने में, यानी कि, अ, इस क्रिस-, पोलराइड का अगर एक चक्कर लगा रहे हैं और प्रकाश की तीव्रता दो बार अधिकतम हो रही है और दो बार शून्य हो रही है, क्योंकि जब हम घुमाएंगे तो उसका एक्सिस ऐसा होगा कि हर 90 डिग्री के बाद चेंज होगा। 0 डिग्री और 180 में ये अक्ष जो है वो कंपन अक्ष के समांतर मिलेंगे, इसलिए उस समय तीव्रता अधिकतम हो जाएगी। पर 90 डिग्री और 270 में इसके अक्ष लंबवत हो जाएंगे, जिसके कारण तीव्रता शून्य होगी। पर इस टर्मलाइन क्रिस्टल को घुमाने पर तीव्रता में परिवर्तन तो हो रहा है, लेकिन ये तीव्रता शून्य नहीं हो रही है। इसका मतलब वह प्रकाश आंशिक रूप से ध्रुवित है। पोलराइड्स का इस्तेमाल प्रकाश की चकाचौंध को दूर करने के लिए भी किया जाता है। हम जानते हैं कि इससे पार होने वाला प्रकाश समतल ध्रुवित हो जाता है, यानी कि जो अध्रुवित प्रकाश में कंपन की सभी दिशाएं थी उनमें से जो लंबवत दिशाएं थी वो रोक ली गई है, या यूं कहें इस पोलराइड्स के द्वारा एब्जॉर्ब कर ली गई है, तो नेचुरली इस प्रकाश की तीव्रता में कमी आ जाएगी। हम जानते हैं कि जब किसी भी पोलराइजर से अध्रुवित प्रकाश पार होता है तो उसकी तीव्रता आधी हो जाती है, जिसके कारण प्रकाश का चकाचौंध भी कम हो जाएगा। इसलिए पोलराइड्स का इस्तेमाल सनग्लासेस में किया जाता है, यानी कि धूप के चश्मों में, क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज रोशनी होगी तो वो हमारे आंखों को डैमेज करती है, हम अच्छे से देख नहीं पाते, हम अपनी आंखें बंद करने लगते हैं। तो उस समय जो हम सनग्लासेस का इस्तेमाल करते हैं वो पोलराइड्स होता है। इसी प्रकार, अ, गाड़ी के जो ड्राइवर के सामने जो कांच लगा होता है वो भी पोलराइड ही होता है। गाड़ी के हेडलाइट के सामने भी पोलराइड से लगाया जाता है। जब रात्रि के समय दो गाड़ियां एक दूसरे को क्रॉस कर रही होती है तो उनके हेडलाइट से आने वाली रोशनी बहुत ही तीक्ष्ण, तीव्र होती है। यदि डायरेक्ट ड्राइवर की आंखों पे पड़े तो उस समय उसकी आंखें चौंधिया जाएंगी और दुर्घटना होने के चांसेस हैं। इसलिए जो सामने का ग्लास होता है वो पोलराइड होता है, जिससे कि उस प्रकाश की तीव्रता को कम किया जाता है। वैसे ही वायुयान या फिर ट्रेन की खिड़कियों में भी जो कांच लगा होता है वो साधारण कांच नहीं है, बल्कि वो पोलराइड्स होते हैं, जिससे कि बाहर से आने वाले प्रकाश की तीव्रता को कम किया जा सके। यदि हम बादलों का पिक्चर एक कैमरा से ले रहे हैं तो आसमान से आने वाली जो प्रकाश है उसकी तीव्रता बहुत अधिक होती है। यदि हम कैमरे से डायरेक्ट आसमान की, अ, पिक्चर लें तो वो स्पष्ट नहीं होगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा रोशनी इस कैमरे के फोटोग्राफिक प्लेट पर पड़ेगी, जिसके कारण फोटो डैमेज हो सकती है, एक्सपोज्ड हो सकती है। इसीलिए इस कैमरे में हम पोलराइड्स का इस्तेमाल करते हैं, जो कि उसके लेंस के सामने लगा होता है, जो कि प्रकाश की तीव्रता को, उसकी चकाचौंध को कम कर देता है। दूसरा, सूर्य का प्रकाश जो वायुमंडल को पार करके आ रहा है, उसमें प्रकीर्णन की घटना भी होती है। मतलब वो प्रकाश आंशिक ध्रुवित भी हो सकता है और समतल ध्रुवित भी हो सकता है। लेकिन यदि कैमरे के लेंस के सामने पोलराइड लगा हो तो केवल वही प्रकाश इस कैमरे के लेंस के अंदर एंटर करेगा जिसका कंपन इस कैमरे के सामने लगे पोलराइड के प्रकाश अक्ष के समांतर हो। इस प्रकार आसमान की क्लियर इमेज ली जा सकती है। ऐसे ही माइक्रोस्कोप से जब हम किसी सूक्ष्म वस्तु को देखते हैं तो सूक्ष्म वस्तु को देखने के लिए माइक्रोस्कोप में एक मिरर लगा होता है, जिससे हम प्रकाश किरणों को उस सूक्ष्म वस्तु की ओर फोकस कर रहे होते हैं। तो जो ऑब्जेक्टिव लेंस होता है, जिसके सामने सूक्ष्म वस्तु को रखा जा रहा है, उसके सामने पोलराइड लगाया जाता है, वरना ये जो सूक्ष्म वस्तु है बहुत ज़्यादा तीव्र होगी, उससे निकलने वाली प्रकाश बहुत अधिक तीव्र होने के कारण वो सूक्ष्म वस्तु हमको क्लियर दिखाई नहीं देगी। पोलराइड लगे होने के कारण आ, ये प्रकाश की तीव्रता कम हो जाती है, जिससे कि हम उस सूक्ष्म वस्तु को अच्छी तरह से देख पाते हैं। इन पोलराइड्स का इस्तेमाल किसी भी धातु के प्रकाशिक गुणों का अध्ययन करने के लिए भी किया जाता है। जब प्रकाश किसी धातु की सतह पर आपतित होती है और उससे परावर्तित होती है तो ये परावर्तित प्रकाश आंशिक रूप से ध्रुवित हो जाती है। इस पोलराइड का इस्तेमाल करके हम इस परावर्तित प्रकाश के ध्रुवण की मात्रा का पता लगा सकते हैं और इस प्रकार हम धातु के प्रकाशीय गुण का भी अध्ययन कर सकते हैं। पोलराइड का इस्तेमाल त्रिविमीय चित्रों को देखने के लिए भी किया जाता है, जिससे कि ये त्रिविमीय चित्रें स्पष्ट नजर आती हैं।